Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम करेंगे HP JBT TET का जो कि अभी संडे को था, तो उसकी जीके की आंसर की आज मैं लाई हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि चिल्का झील भारत के किस राज्य में स्थित है, कि which state is Chilka lake located in India. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Orissa. Option C is right answer. फिर था कि भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी कहाँ स्थित है, तो वो है बैरन द्वीप। Option D right answer. Next question है हमारे पास, नर्मदा नदी के संरक्षण के लिए मध्य प्रदेश सरकार द्वारा शुरू की गई योजना का क्या नाम है? कि उन्होंने जो है वो नर्मदा नदी की सुरक्षा के लिए किस योजना को आरंभ या शुरू किया था, तो वो था option D Namami Devo Narmade. Next question आता है हमारे पास कि फ्रीडम फॉर फायर जो बुक थी उसके लेखक कौन है, तो उसके लेखक थे Aung San Suu Kyi. Option B is right answer. आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं, इंग्लिश में भी सेम ऐसे ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, मानवाधिकार की सार्वभौमिक घोषणा को संयुक्त राष्ट्र संघ के महासभा ने कब स्वीकृत और घोषित किया था? तो वो किया था 10 दिसंबर 1948, यानी option D right answer. Next है, चिपको आंदोलन कब शुरू किया गया? तो चिपको आंदोलन जो है वो ऑप्शन ए यानी कि 1973 में शुरू किया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बनाया गया है? वो बनाया गया है ऑप्शन सी इज नर्मदा नदी पर सरदार सरोवर बांध बनाया गया है। नेक्स्ट है, कांग्रेस पार्टी ने भारत में गरीबी हटाओ का नारा किस चुनाव में दिया था? तो वो दिया था 1971। Option B is right answer. Next question है हमारे पास, स्वतंत्रता के बाद भारत में प्रथम लोकसभा चुनाव कब हुए थे? तो वो हुए थे अक्टूबर 1941, 1951 से फरवरी 1952 तक।
आप इंग्लिश में देख सकते हैं, मैंने इंग्लिश में भी इसमें टिक किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के चुनाव आयोग का गठन कब किया गया? तो वो किया गया था जनवरी 1950 को। Option B is right answer. Next question है, स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा, यह नारा किसने दिया था? तो ये दिया था Bal Gangadhar Tilak. Option D is right answer. तब आता है हमारे पास, जब भारतीय संविधान बना उस समय मतदाता जो है वो बनने की आयु क्या थी? बनने के लिए उस समय जो है आयु 21 वर्ष थी और 18 वर्ष अब की गई है। तो option B is right answer. Next है, ऋतुओं में परिवर्तन पृथ्वी की किस गति के कारण होता है? तो होता है परिक्रमण यानी रेवोल्यूशन के द्वारा। ऑप्शन बी परिक्रमण इज राइट आंसर. नेक्स्ट है, टुकान क्या है? टुकान जो है वो एक बर्ड यानी पक्षी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वुड्स डिस्पैच या वुड का नीति पत्र किस प्रकार का दस्तावेज था? वो था भारत में लागू की जाने वाली शिक्षा नीति की रूपरेखा। Option B. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि कर्क रेखा इनमें से कौन से राज्य, कौन से भारतीय प्रदेश से नहीं गुजरती? तो आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं कि आप अपनी नोटबुक में लिखेंगे मगरमच्छ झपटा, कि इससे जो है वो आपके जो जिस राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है उनके नाम आ जाएंगे, जैसे कि मौ से मध्य प्रदेश, ऐसे करके इनमें सबसे जिन जिन राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है उनके नाम है। फिर है ग से गुजरात, वैसे ही आगे इसमें है जिन जिन से कर्क रेखा गुजरती है। तो इसमें जो है वह यूपी नहीं है, इसलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी उत्तर प्रदेश से जो है वो कर्क रेखा नहीं गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी गैस है जो सूर्य की हानिकारक जो किरणें होती है उनसे हमें बचाती है? तो वो है ओजोन यानी O three ozone. Next question है कि पृथ्वी की सबसे भीतरी परत कौन सी है?
यहाँ पे थोड़ा जो भूपर्पटी है उसको थोड़ा अलग दिया गया है, यानी क्रस्ट को इधर हिंदी में पपड़ी कहा गया है, तो इसमें जो है वो कंफ्यूज हो सकते हैं। तो इसका राइट आंसर है क्रोड। क्रोड क्रोड के बाद आती है मेंटल, मेंटल के बाद आती है पपड़ी, यानी सबसे अंदर क्रोड है, उसके बाद मेंटल है, फिर क्रस्ट सबसे बाहर वाली परत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा जो रेगिस्तान है वो कौन सा है? तो वो है Thar, option D right answer. फिर आता है सौर परिवार का कौन सा ग्रह सूर्य के सर्वाधिक निकट है? तो वो है बुध यानी मरकरी। छुआछूत की जो वो समाप्ति संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा की गई है? तो वो की गई है अनुच्छेद सतारह यानी आर्टिकल सेवनटीन। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे पास, लोहे की वस्तुओं को जंग लगने से कैसे रोका जा सकता है? तो गैल्वेनीकरण, गैल्वनीकरण, गैल्वनीकरण यानी उस पर एक परत चढ़ाकर हम उसे जंग लगा, जंग लगने से बचा सकते हैं लोहे को। फिर आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, जंग का रासायनिक सूत्र क्या है? तो वो है option A F E two O three. Next question है, मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो वो है यकृत यानी लीवर। फिर आता है हमारे पास कि अफ्रीकी राष्ट्रीय कांग्रेस का नेता जिसने रंगभेद के विरुद्ध लंबे समय तक संघर्ष किया था और उसमें फिर सक्सेस भी पाई थी, वो थे नेल्सन मंडेला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीटों को पकड़कर आहार बनाने वाले पौधे का क्या नाम है? तो वो है घटपर्णी, option C is right answer. फिर आता है विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप, वो है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। और अगर आपसे पूछा गया कि वर्ल्ड का जो है वो सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है, तो वो हो जाएगा एशिया महाद्वीप। फिर है कि यांगत्से नदी किस देश में बहती है? तो वो बहती है चाइना यानी चीन में, option D right answer. Next and second last question है हमारा, भारत में घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम कब लागू किया गया था? तो वो किया गया था 2006 में।
2006 में शुरू किया गया था। ऑप्शन सी राइट आंसर। फिर आता है हमारा लास्ट एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, तो वो है कि इंदिरा बिंदु भारत के किस भाग में स्थित है? तो वो है ऑप्शन बी, यानी दक्षिण भाग में। Option B is right answer. तो ये थे जे HP JBT TET का जो एच पी जी के, जिसमें आपसे साइंस के, EVS के और जी के के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो बाकी जो हिंदी, इंग्लिश और मैथ के क्वेश्चंस आते हैं उनकी आंसर की भी मैं जल्द ही चैनल पे अपलोड कर दूंगी, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you.